Hello friends, welcome to my channel. तो आज बना रही हूँ मैं माता रानी के लिए भोग के लिए प्रसाद। तो उसमें मैं बना रही हूँ rot भी, हम क्योंकि rot भी बनाते हैं इसमें। तो इसके लिए मैं ले रही हूँ आधा कप गेहूँ का आटा, छना हुआ आटा है ये। और इसमें मैं डाल रही हूँ गुड़, क्योंकि गुड़ से ही ये प्रसाद बनता है। तो गुड़ को मैंने चाकू से बारीक बारीक काट दिया था, जितना बारीक हो सके उतना बारीक मैंने इसको काट दिया था। तो आप चाहो तो इसको कद्दूकस भी कर सकते हो, उसमें आपको आसानी हो जाएगी। और अब मैं इसको चम्मच से आपको मेज़रमेंट दिखाती हूँ कि लगभग कितनी चम्मच है ये। तो एक चम्मच ये है, मैं इसको पास से दिखा देती हूँ कि कितना मैंने भर भर के चम्मच ले रखा है। बिल्कुल चम्मच फुल भर के मैंने ले रखा है। तो एक चम्मच ये है और लगभग एक चम्मच ये है, तो यानी कि दो चम्मच गुड़ में डाल रही हूँ आधा कप आटे में। तो टोटल दो चम्मच गुड़ है ये। और इसमें पानी डालेंगे हम बहुत कम, धीरे धीरे करके हमने पानी डालना है, क्योंकि गुड़ के साथ गुड़ में जैसे पानी डालोगे तो वो जल्दी गीला हो जाएगा और उससे वो आटा जो है जल्दी गीला हो जाएगा। तो इसलिए आपने धीरे धीरे करके इसको मिलाना है गुड़ के साथ। एक बार अच्छे से पूरा आटे को मिला दीजिए आप, तो उसके बाद उसका पता चल जाएगा कि कितना इसमें पानी डालना है। और तो जब आप अच्छे से इसको मिलाओगे ना तो गुड़ में मॉइस्चर रहता है, तो आटा आपका अपना आप ही धीरे धीरे करके गीला होने लग जाएगा। तो इसलिए आप एक साथ बहुत सारा पानी मत डालना, नहीं तो फिर आटा बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा। और इसका आटा बिल्कुल वैसे ही लगाना जैसा हम रोटी के लिए लगाते हैं ना, ना बहुत टाइट और ना बिल्कुल ढीला भी नहीं लगाना है इसका आटा। बिल्कुल जैसे रोटी के लिए हम बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही बनाना है। तो माता रानी के लिए जो भी भोग चढ़ता है वो टोटली घी से बना हुआ होता है, एकदम शुद्ध देसी घी से बना हुआ होता है। तो इसको भी हम देसी घी से ही बनाएंगे। तो मैंने एक चम्मच के करीब इसमें थोड़ा सा पानी और डाल दिया है और फिर इसको मिक्स कर रही हूँ मैं, क्योंकि पानी डालते ही ना गुड़ पिघल जा रहा है, तो वो आटा अच्छे से अपना आप ही मतलब बन जा रहा है उसमें। तो इसलिए मैं धीरे धीरे करके ही पानी डाल रही हूँ। तकरीबन एक चम्मच के करीब मैं इसमें और डालूँगी। थोड़ा सा मुझे आटा भी टाइट लग रहा है तो मैं एक चम्मच के आसपास इसमें पानी और डालने वाली हूँ। तो माता रानी को जो भी सुबह भोग लगाते हैं तो उसमें से एक रेसिपी ये भी है, ये भी हम लोग बनाते हैं उसमें। तो मैं ये रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो इसको घी में बनाएंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा tasty बनेगी। घी में ही ये बनती है, ये रोटी पूरी घी में बनती है और रोटी बिल्कुल पतली नहीं होती है, मोटी होती है। जैसे हम रोटी बनाते हैं नॉर्मल तो बहुत पतली होती है, तो rot जो है वो मीठा मीठा भी होता है और मोटा भी बनता है। तो इसकी सिकाई बहुत धीमी आंच में करनी पड़ती है और बहुत देर तक भी करनी पड़ती है। तो ये मैंने डो लगा दिया है, बिल्कुल जैसा आटा रो, रोटी के लिए होता है बिल्कुल वैसी है। तो इसमें आपको छोटी छोटी गुड़ की गुठलियाँ दिख रही होंगी जो कि मैंने चाकू से काटी थी, वो एकदम बारीक नहीं हो पाई। तो इसमें बहुत सारी गुठलियाँ हैं जो कि तवे पे जा कर के अभी गलेंगी तो उसमें थोड़ा सा जलने के सा वो लगेगा आपको। तो यहाँ मैंने तवा पैन ले लिया है, पैन को मैंने गरम कर दिया है। इसमें कम से कम ये जमा हुआ घी है तो ये दो दो चम्मच के आसपास ये घी इसमें होगा।
और ये मैंने लोई निकाल दी है। और इसको हमने हाथ से ही बनाना है, बेलन से इसको नहीं बेलना है क्योंकि बेलन से बेला नहीं जाएगा, मीठा है तो चिपक जाएगा उसमें। तो हाथ पे आप थोड़ा सा घी लगा देना, तेल नहीं लगाना है, घी लगाना है। तो घी लगाने के बाद आप इसको ऐसे करके दबा दबा करके इसको बनाते रहना। तो इसमें गुड़ की जो गुठलियाँ हैं ना तो उसके चक्कर में ये इस किनारे किनारे से फट रहे हैं। अगर आप गुड़ को कद्दूकस करके डालोगे तो आपकी रोटी नहीं फटेगी, मतलब रोटी नहीं है, rot है ये, तो आपका ये rot नहीं फटेगा। तो इसलिए मेरा फट रहा है क्योंकि मैंने इसमें गुड़ को काट करके डाल रखा तो उसकी गुठलियाँ हैं ना तो बीच बीच से निकल रही हैं वो, तो इसलिए। और इसमें दरार भी पड़ रही हैं बीच बीच में, तो दरार तो इसमें पड़ती है थोड़े बहुत। तो चलिए ये बना दिया है मैंने। तो इसकी मैं आपको मोटाई दिखा देती हूँ, ये मोटाई ही होता है ये पूरा। तो इसकी मोटाई जहाँ से गुड़ वगैरह निकला हुआ हो थोड़ा सा, तो आप उसको अंदर को दबा देना थोड़ा सा, बाकी तो कोई बात नहीं, चलेगा। बन सीखने के बाद अच्छा ही लगता है ये। तो चलिए इसको डाल देते हैं हम पैन पे। पैन को मैंने बीच में बंद कर दिया था जब मैं रोटी बना रही थी, तो अब मैंने पैन को खोल दिया है, बिल्कुल लो फ्लेम पे मैंने इसको खोल रखा है। और जो घी है ना, ये बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं होना चाहिए, बिल्कुल बहुत कम हल्का सा गर्म ही होना चाहिए। या आप इसमें गैस, ये रोटी डालने के बाद आप किनारे से देख रहे होंगे ना जो बुलबुले से निकल रहे हैं, ये बहुत धीमे धीमे निकल रहे हैं, तो बिल्कुल इस टाइप से ही इसमें होना चाहिए। इससे ना इसकी सिकाई अच्छी सी हो जाएगी। और गैस को एकदम लो फ्लेम पे रखना है, इसको लो फ्लेम पे ही ये पकेगा। अगर आप तेज़ कर दोगे तो एक तो ये मीठा है, ऊपर से ये जल्दी जल जाएगा और अंदर से पूरा कच्चा रहेगा, तो इसलिए इसको लो फ्लेम पे ही करना है। और इसमें अगर घी की ज़रूरत ज़्यादा होगी और होगी तो मैं ऊपर से और डाल दूँगी इसको सेकने के लिए। तो ये गुड़ पक के ना बाहर निकल गया है, जो गुठलियाँ थी वो थोड़ी सी गर्म हुई और बाहर निकल गई है वो। तो इसको अब मैं पलट देती हूँ, आराम से ही पलटूँगी क्योंकि नीचे से पैन में घी है तो उसके छींटे आ जाएंगे, तो आराम से ही इसको पलटना। तो जो घी है ना इसी में ये पूरा पकेगा और अभी इसको दबाना नहीं है हमने इसको, वैसे भी इसको दबा दबा के नहीं पकाते हैं, बस काफ़ी टाइम, लंबा टाइम तक इसको पकाते हैं, मतलब इसको पकने के लिए काफ़ी टाइम लग जाता है क्योंकि ये मोटा होता है और इसको घी ही घी में बनाते हैं। अब इसको पकाते पकाते ना ऊपर ऊपर से जो दरारें थी वो और मतलब थोड़ा सा ज़्यादा और फटने लग गई है पकने के बाद। तो उसके ऊपर से क्या करते हैं कि घी, अगर मैंने तो ये छोटी सी बना रखी है तो आप इस rot को ना बड़ा भी बना सकते हो, जितनी बड़ी आप रोटी बनाते हो ना उतना भी बड़ा बना सकते हो। तो मैंने इसको छोटा ही बना रखा है, आपको दिखाने के लिए मैंने इसको बनाया है कि आपको बता देती हूँ, मैंने कहा इस रेसिपी को भी आपके साथ शेयर कर देती हूँ। तो इस चक्कर में मैंने बिल्कुल छोटा सा बना रखा है। तो इसकी सिकाई होगी पूरे घी से, तो जो ये घी नीचे से जो है ना पैन में, तो इसको मैं चम्मच से निकाल करके इसी के ऊपर डाल रही हूँ। इसमें जो दरारें पड़ी हुई हैं रोटी में वो वहाँ से अंदर तक घुस जाएगा उसमें पूरा, और अंदर भी उसकी सिकाई अच्छी सी हो जाएगी।
तो बस आपने ध्यान यही देना है कि वो गैस की फ्लेम को तेज़ मत करना, वरना वो जल जाएगा। तो मैंने हल्की सी तेज़ करी थी गैस की फ्लेम को, मैंने कहा थोड़ा सा अच्छे से पक जाएगा ये। वो जो मेरा इसके किनारे किनारे से जो गुड़ लगा हुआ था ना, वो गुड़ जो है निकल करके थोड़ा सा जल गया है, तो उसके चक्कर में काला काला हो गया है पूरा। लेकिन कोई नहीं, ये ख़राब नहीं हुआ है, होता ही है इतना तो थोड़ा बहुत, क्योंकि मीठी रोटी भी हम बनाओ बनाएंगे तो वो ऐसे ही होता है, थोड़ा सा गैस की फ्लेम तेज़ होने पे। तो ये कड़वा वड़वा कुछ नहीं है, तो ये भी tasty होगा। और इसकी सिकाई हमने काफ़ी अच्छे से करनी है, इसके किनारे किनारे भी काफ़ी अच्छे से हम सेक देंगे। तो मैं इसको पैन पे बना रही हूँ, आप चाहो तो इसको तवे पे भी बना सकते हो, जिसमें आपकी इच्छा हो उसमें आप इसको बना सकते हो। तो हल्का हल्का हाथ से आप इसको दबा सकते हो ताकि ये घी अंदर तक अच्छे से ले सके। और आप अगर चाहो तो इसके ऊपर से घी और डाल सकते हो, अगर आपको लग रहा हो कि घी कम है तो आप इसको इसके ऊपर से और एक दो चम्मच घी और डाल सकते हो। तो जितने अच्छे घी में आप इसको पकाओगे तो जितने इसके दरारों से अंदर पूरा घी जाएगा ना, तो ये इतनी सॉफ्ट बनेगी, बिल्कुल बिस्कुट की तरह बनता है ये। अगर आप इसको अच्छे से सिकाई करोगे तो मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है और मैं एक प्लेट में इसको निकाल रही हूँ। और ठंडा होने के बाद मैं इसको आपको दिखाऊंगी कि ये कैसी बनी है। तो ये ठंडी हो गई है, तो मैं इसको एक बार आपको तोड़ के दिखा देती हूँ। बिल्कुल जैसा आप बिस्कुट तोड़ोगे बिल्कुल वैसे ही ये टूटता है। तो ये मैं तोड़ के आपको दिखा रही हूँ। तो एक टुकड़ा मैं और आपको निकाल के दिखा देती हूँ। ये वाला टुकड़ा टूटा ही हुआ था, तो इसको निकाल करके मैं आपको दिखाती हूँ कि किस टाइप से कितना सॉफ्ट ये होता है। जैसे आप तोड़ोगे ना तो ये वैसे ही बिखरने लग जाता है। तो ये ना खाने में भी बहुत tasty लगता है, ऐसा लगता है कि हम बिस्कुट खा रहे हों। तो ये रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर करी। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ मुझे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।